हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको सर्दियों में बनने वाले स्पेशल multi grain aate ke laddu बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप लड्डू बनाएंगे, 15 दिन तक इनको स्टोर भी कर सकते हैं और ये खाने में काफ़ी टेस्टी और हेल्दी भी रहेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने 250 ग्राम multi grain aata लिया है और इसके साथ में थोड़े से ड्राई नट्स का यूज़ करेंगे। 30 ग्राम काजू, 30 ग्राम बादाम और 20 ग्राम पिस्ता का यूज़ करेंगे। और 200 एम एल मैंने यहाँ पे ना देसी घी लिया है। देसी घी में ही लड्डू बनाए जाते हैं और अच्छा टेस्ट भी आता है। कढ़ाई में आपने ना 2 से 3 चम्मच घी के ऐड करना है। जो ड्राई नट्स हैं उनको हल्का सा ना शैलो फ्राई करना है घी में। इससे क्या होगा, इनमें एक अच्छा क्रंच आ जाता है और लड्डुओं की सेल्फ लाइफ जो है और बढ़ जाती है। तो ओके देखिए यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम में ना कम से कम 2 से 3 मिनट तक इनको शैलो फ्राई कर लीजिए। जैसे इनका कलर थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो जाएगा, इसके बाद आपने इनको एक प्लेट में निकाल लेना है। जैसे ठंडे हो जाएंगे इनको अपना थोड़ा सा बारीक काट लीजिए या फिर दरदरा सा ग्राइंड भी कर सकते हैं। इसी कढ़ाई में आपने ना घी ऐड करना है। तो ओके देखिए आधा घी मैंने यहाँ पे डाल दिया है, थोड़ा सा घी हम यहाँ पे बचा लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो लास्ट में इसका यूज़ आप कर सकते हैं बाइंडिंग के लिए। घी जैसे मेल्ट हो जाएगा इसके बाद आपने इसमें multi grain aata ऐड कर देना है। अगर आपके पास multi grain aata ना हो आप इसकी जगह गेहूं के आटे का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये देखिए गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम रखनी है और मीडियम टू लो फ्लेम में आपने 12 से 15 मिनट तक आटे को घी के साथ पका लेना है ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाए और कंटिन्यू आपने यहाँ पे पलटा चलाते रहना है। अब आटा पकाते टाइम अगर आपको लगता है कि आपका जो आटा है ना बिल्कुल ड्राई हो रहा है, इसमें घी की क्वांटिटी कम हो रही है, तो आप इन्हें इसमें घी ऐड कर लेना है। अगर आपका जो आटा है देखिए इस तरह से लिक्विड फॉर्म में दिख रहा है ना, तो घी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। क्यों? क्योंकि जब ये आटा पक जाता है ना तो इसमें घी अपने आप ही साइड में आना शुरू हो जाता है। तो ओके देखिए आटे में यहाँ पे खुशबू आना शुरू हो चुकी है, आटा अच्छी तरह से फूल चुका है। इसके बाद आपने इसमें ना 50 ग्राम khaskhas ऐड करनी है। khaskhas हमारी हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है, तो थोड़ी सी आप इसमें khaskhas का यूज़ ज़रूर कीजिएगा। khaskhas को भी साथ में मिक्स कर लीजिए और बिल्कुल लो फ्लेम में आपने khaskhas को भी यहाँ पे पका लेना है। अब यहाँ पे हम ना शुगर का यूज़ नहीं करेंगे। शुगर की जगह आप क्या यूज़ कर सकते हैं, थोड़े से अंजीर डालिए इसमें। कम से कम 50 ग्राम आपने अंजीर लेने हैं, उनको आप ना दरदरा सा पीस लीजिए और अंजीर भी साथ में डाल दीजिए। अंजीर फाइबर से भरपूर होते हैं और हमारे हड्डियों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद रहते हैं। और 50 ग्राम मैंने kismis ली है, बट kismis आपने अभी नहीं डालनी है, क्योंकि kismis अभी डाल देंगे तो क्या होगा, वो फूलना शुरू हो जाएगी और फूलने के बाद ना वो मेल्ट हो जाती है, तो kismis को बाद में यूज़ करना है। अंजीर को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और ये देखिए ये हमारा जो मिक्सचर है वहाँ पे तैयार हो चुका है। इसको आपने ना एक ट्रे में निकाल लेना है ताकि थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए। यहाँ पे इतने मिक्सचर में आपके 15 से 18 लड्डू जो बनके तैयार हो जाते हैं। और इस मिक्सचर को ना इस तरह से देखिए फैला दीजिए। इसके बाद ना इसकी बाइंडिंग के लिए और मीठा करने के लिए क्या यूज़ करेंगे वो मैं आपको आगे दिखाता हूँ। इसके बाद देखिए मैंने इसमें ना kismis भी ऐड कर दी है। kismis को मैंने ना काट के ऐड किया है। जो ड्राई नट्स के उनको भी मैंने देखिए मोटा मोटा दरदरा सा काट लिया है। आप ड्राई नट्स को ना दरदरा पीस भी सकते हैं अगर आपके इतना टाइम ना हो इनको काटने का।
और अच्छी तरह से सारे ingredients को आपने मिक्स कर लेना है। हमारा जो मिक्सचर यहाँ पे गुनगुना हो चुका है, तो इस तरह से आपका जो मिक्सचर बन के तैयार होना चाहिए यहाँ पे। फिर आपने ना इसमें मीठा करने के लिए गुड़ का यूज़ करना है। तो ये दो पीस मैंने गुड़ के लिए हैं, इसका जो वेट है वो 100 ग्राम है। और इस गुड़ को आपने देखिए काट लेना है या तोड़ लीजिए ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। फिर आपने कढ़ाई लेनी है, जो घी बच गया था उसमें से थोड़ा सा घी आपने कढ़ाई में ऐड करना है। तो थोड़ा सा घी मैंने कढ़ाई में डाल दिया है, थोड़ा सा घी हमारे पास बच गया है। यहाँ पे जो गुड़ आपने काट के रखोगा वो आपने कढ़ाई में ऐड कर देना है और घी के साथ गुड़ को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब आप बोलेंगे कि 100 ग्राम गुड़ से मिठास आ जाएगी, तो हमने इसमें 50 ग्राम अंजीर ऐड किए हैं और 50 ग्राम kismis ऐड किए है, वो भी मीठा करने के लिए ही यूज़ किए जाते हैं। तो क्या देखिए गुड़ को मैंने घी के साथ अच्छी तरह से मेल्ट कर लिया है। अब आपने गैस की फ्लेम ना बंद कर देनी है और इसके बाद गुड़ जो है ना गरम गरम रहेगा, इसको आपने ना जल्दी से जो मिक्सचर आपने आटे का बना के रखा होगा उसमें ऐड कर देना है। और एक बात, यहाँ पे आपने ना हाथ नहीं लगाना है, पलटे से ही इसको आप ना मिक्स कीजिए। देखिए इस तरह से, क्योंकि गुड़ जो है काफ़ी देर तक गर्म रहता है तो पलटे से आप मिक्स करेंगे तो हमारा आटे का जो मिक्सचर है वो ठंडा है और इसमें गर्म गर्म गुड़ ऐड करेंगे, थोड़ी देर में ना गुड़ भी इसमें ठंडा हो जाएगा। तो क्या देखिए अच्छी तरह से गुड़ को मैंने आटे के साथ यहाँ पे मिक्स कर लिया। जैसे आपको लगता है कि थोड़ा सा गुनगुना हो चुका है, इसके बाद आप हाथ का यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो इसके बाद आपने इसके ना गुनगुना रहेगा, आपने लड्डू बना के तैयार कर लेना है। तो इतनी कम क्वांटिटी में आप इन लड्डुओं को ट्राई कर सकते हैं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ 15 से 20 मिनट में बन के तैयार हो जाते हैं। थोड़ा सा मैं इसमें कोकोनट पाउडर ऐड कर रहा हूँ, इससे ना नरम रहेंगे लड्डू काफ़ी टाइम तक और इसका जो टेस्ट है ना वो भी अच्छा आएगा लड्डुओं में। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब इसके बाद देखिए इस तरह से मीडियम साइज़ के जो लड्डू आपने बना के तैयार कर लेने हैं। अगर आपने इनको स्टोर करना हो, आप इनको फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं, बिना फ्रिज से भी स्टोर कर सकते हैं, किसी स्टील के डिब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.